साथियों, आज Khadi जिस ऊंचाई पर है, उसके आगे अब हमें भविष्य की ओर देखना है। आजकल हम हर वैश्विक प्लेटफॉर्म पर एक शब्द की बहुत चर्चा सुनते हैं, सस्टेनेबिलिटी। कोई कहता है sustainable ग्रोथ, कोई कहता है sustainable एनर्जी, कोई कहता है sustainable एग्रीकल्चर, कोई sustainable प्रोडक्ट की बात करता है। पूरी दुनिया इस दिशा में प्रयास कर रही है कि इंसानों के क्रियाकलापों से हमारी पृथ्वी, हमारी धरती पर कम से कम बोझ पड़े। दुनिया में आजकल बैक टू बेसिक का नया मंत्र चल पड़ा है। प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा पर विशेष जोर दिया जा रहा है। ऐसे में sustainable लाइफस्टाइल की भी बात कही जा रही है। हमारे उत्पाद eco-friendly हो, पर्यावरण को नुकसान न पहुंचाए, ये बहुत आवश्यक है। यहां Khadi Utsav में आए आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि मैं sustainable होने की बात पर इतना जोर क्यों दे रहा हूं। इसकी वजह है, Khadi sustainable clothing का उदाहरण है। Khadi eco-friendly clothing का उदाहरण है। Khadi से कार्बन फुटप्रिंट कम से कम होता है। ऐसे बहुत सारे देश हैं जहां तापमान ज्यादा रहता है, वहां Khadi हेल्थ की दृष्टि से भी बहुत अहम है और इसलिए Khadi आज वैश्विक स्तर पर बहुत बड़ी भूमिका निभा सकती है। बस हमें हमारी इस विरासत पे गर्व होना चाहिए। Khadi से जुड़े आप सभी लोगों के लिए आज एक बहुत बड़ा बाजार तैयार हो गया है। इस मौके को हमें चूकना नहीं है। मैं वो दिन देख रहा हूं जब दुनिया के हर बड़े सुपरमार्केट में, क्लोथ मार्केट में भारत की Khadi छाई होगी।
आपकी मेहनत, आपका पसीना अब दुनिया में छा जाने वाला है। जलवायु परिवर्तन के बीच अब Khadi की डिमांड और तेजी से बढ़ने वाली है। Khadi को लोकल से ग्लोबल होने से अब कोई शक्ति रोक नहीं सकती है।